एक देश के सैनिक के साथ पुलिस प्रसाशन द्वारा न्याय नहीं मिल पाया यह पुलिस प्रसाशन के लिए घटिया मान शिक्ता को दर्शाता है यह हमारे देश के लिए बहुत ही निंदनी अकार है जो सैनिक सवी देश वाशियों के लिए यह यूँ कहें अपने देश की रक्षा के लिए 24 घंटे अपना सीना तानी खड़ा रखता है आज उनी सैनिक के साथ पुलिस प्रसाशन द्वारा प्रताड़ित कर लॉक अप में डाल दिया गया जी हां मामला है शेडोल जिले के बहारी विदान सपागे क्राम साखी का हम बात करें हैं इंडियन आर्मी के अभिशेक द्रवेदी पिता चंद्र प्रकाश्य द्रवेदी इंडियन आर्मी जवान है वर्तमान में आठी सेंटर नासिक रोट काम्स में पदस्त है उनके ना रहने पर उनकी विपक्षियों के द्वारा उनकी जबीर पर कबजा कर लिया गया और उनके मादा पिता के साथ मार पीट वावत सलुखी की गया जवान को सूचना मिलने पर जब घर आये तो बिहारी पुलिस थाने में जाकर एफाइयार लिखाने गया तो पुलिस प्रसाशन और उनके बिरोधियों के द्वारा थाने के अंदर उनकी साथ मार पीट की गया और उनके जूटी एफाइयार करके लोक अप में बंद कर दिया गया जो आप वीडियो में देख सकते हैं एक देश के सैनिक के साथ पुलिस प्रसाशन की घटिया मान सेकता को दर्शाता है वहीं जब यहां कोई सुनवाई नहीं हुई तो कलेक्टेट तक शिकायत करने के बावजूद भी दोशियों के ऊपर कोई कारवाही नहीं हुई कुछ दिनों पर शाथ फिर बिहारी थाने में गए तो बिहारी के मीली भगत में उमरिया जिली की पुलिस आरक्षक सुधीर द्रवेदी थाना ताला मानपुर के द्वारा आकर तारीक 3 जुलाई 2020 को सबी स्टाफ एवं विरोधी मिलकर उनके साथ बचसलू की और मार पीट करके उन्हें लॉक अप में बंद कर दिया गया जमीन पर आकर कबजा किये मेरे पिताजी के लाग मना करने पर उन्हें ने हमारे घरबालों के साथ मार पीट की तथा मैं वहाँ पार्क में वजूद नहीं था मेरे को सूचना मिलते मैं पुलिस थाने पिर गया और मैंने सूचना दी लेकिन सो नंबर में सो नंबर पे जो ड्राइवर था और पुलिस प्रसासन थी मेरी कोई मदद नहीं की तथा वो तब गय जब लड़ाई हो गई मैं थाना एं बैठा रहे गया मैं गया मैं बैठा इह था तब ही कांश्टवल सुधिर दुएधी घर से लड़कर ठाना में गया और सभी सीपाही मिलकर नारेंद्र, उपध्या, दिनेश सुकला, सुधीर दुवेदी, आधि सब ही कांस्टबल मिलकर मुझे वही थपड मारे जिसका वीडियो मेरे पास है और मुझे जेल में डालकर मेरे खिलाब छूटे फाइयार लिगती और बहुत बुरी तरीके से हमारे घरवालों के साथ रेट किये तथा जब हमारे पिता जी के, पिता जी ने लिखवाया उनके खिलाब फाइयार तो पुलिस ने साब मना कर दिया, बोला, जहां उन पता नहों, वहां बता दो F.I.R. नहीं लिखा जाएगा बहुत प्रेशान हूँ अभी मेरे माता पिता भाई सभी जेल में हैं मैं यहाँ डूटी पे आ गया था और मुझे बेहद अफसोस है कि मैं यहाँ रहते हुए भी घरवालों के लिए कुछ नहीं कर पा रहा हूँ और मेरे पास सब का वीडियो लडाई का वीडियो है और जो मुझे थानव मारा गया सब का वीडियो है यह मैं वीडियो इसलिए बना रहा हूँ कि मेरे पास कोई भी कोई चाहरा नहीं प्लीज मेरा हल्प कीजिए जैन जैवार मामला सामने आने के बाद देश के सैने के साथ मानिनी मुक्रमत्री शिवरा सिंग जोहान के द्वारा इन दोश्यों के उपर कड़ी कारवाही की जाएगी यह यू ही अपने आप सूचना देने के पश्चात टालम टोल करके मामला को ठंडा कर दिया जाएगा